अरिस्तियों में भिखर जाता है और एक आदमी उनी परिस्तितों में निखर जाता यह बात सिर्फ नजरीय की होती है आप समझे लो जब लोगोंने ना बोला एक आदमी घर में कुछ गया और एक आदमी चाला आगा तूने चैलेंज किया है तू जोइन नहीं कर रहा, तेरे बिना डायमंड बनके दिखाएंगे, यह attitude ही तो था, yes or no, एक बंदा साला स्टाम पर लिख के दे रहा है, एक आदमी उसको देख करके रो रो के परिसांग कटो रहा है, और दूसरा बोला बेटा तेरे स्टाम को जूटा सावित करके इसी बात मैं भटा जा रहा है, मुझे सीट नहीं मिली, और एक बोला साला जिस दिन सीट मिलेगी, मेरे नाम का टैक लगा होगा, मैं उस दिन तक के लिए काम करूँगा, एक बंदा साला पैसा नहीं है, वो इसी लिए काम नहीं कर रहा, और एक बंदा साला पैसा नहीं है, इसी के लिए तो काम करना है अगर हम मानी होता तो काम करने की क्या जरूती हलो एक बंदे को अगर एक साला फूल कम मिल गया वो इसी बास से तुकी है और एक बंदे इसी के लिए काम करता है आज एक फूल कम मिला साला है क्या मन कलो कि माला नहीं पहनी तो मेरा नाम नहीं इसी के लिए काम करता है attitude हो है, attitude होता है yes or no एक बंदे को time नहीं है वो इसी लिए बाना बना करके बैठा है मेरे पास time नहीं है, मैं कैसे करूँगा और एक बंदा जनता है इस वात को आज मेरे पास टाइम नहीं है लेकिन मैं समय की आजादी के लिए करूँगा साला मैं किसी का नौकर बनने के लिए पैदा नहीं हुआ मैं खुली जिंदगी जीओंगा इसी के लिए मुझे काम करना है आज मैं बिजी हूँ लेकिन एक दिन आजाद हो जाऊँगा attitude ही तो है attitude है साब सबसे important चीज़ कुछ भी नहीं है इस दुनिया में आप कोई भी बात ला करके बोलोगा मैं हर logic को खारिश करता हूँ सिर्फ नजरिय की बात है मैं उसका आपको प्रमाट दे सकता हूँ आप मरने के कारण देंगे मैं जिन्दा रहने का कारण दे सकता हूँ आप चो बजे बताएंगे मैं उसका उल्टा बता सकता हूँ कि क्यूं रहना चाहिए क्यूं करना चाहिए मेरे पास positive बजे है आपको ढूडनी पड़ेगी आपको ढूडनी पड़ेगी आपकी व्यक्तिकत जिंदगी है